तो दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में हम बात करेंगे परीक्षाधाम पब्लिकेशन की मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा हेतु पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था से संबंधित पुस्तक की, जिससे इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में ऊर्जा संसाधनों की। तो चलिए शुरुआत करते हैं पृष्ठभूमि से। दोस्तों, 1905 में ग्वालियर रियासत में पहली बार भाप से बिजली उत्पादन 240 किलोवाट किया गया था। मध्य प्रदेश के विद्युत मंडल का गठन दोस्तों 1 दिसंबर 1950 को जबलपुर में किया गया था। 1953 में चांदनी मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र नेपानगर बुरहानपुर में स्थापित किया गया। 1960 में मध्य प्रदेश की पहली जल विद्युत परियोजना गांधी सागर मंदसौर जिले में स्थापित की गई। 1982 में मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना भोपाल में की गई। जबलपुर स्थित बिजली बोर्ड भवन को हम शक्ति भवन के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, अब हम टेबल के माध्यम से ऊर्जा के प्रकार या स्रोतों की चर्चा करते हैं। दोस्तों, ऊर्जा सोर्स को हम दो भागों में बांटकर देखते हैं, नवीकरणीय ऊर्जा एवं अनवीकरणीय ऊर्जा। तो दोस्तों, बाएं साइड अनवीकरणीय ऊर्जा एवं दाएं साइड नवीकरणीय ऊर्जा के बारे में बताया गया है। इनकी तुलना हम अलग-अलग बिंदुओं के आधार पर करेंगे, जैसे कि अन्य नाम। तो दोस्तों, अनवीकरणीय ऊर्जा का अन्य नाम है परंपरागत स्रोत या क्षय ऊर्जा। नवीकरणीय ऊर्जा का अन्य नाम है गैर परंपरागत स्रोत से प्राप्त ऊर्जा या अक्षय ऊर्जा, जिसको हम पुनः प्राप्त कर लेते हैं, जिसका क्षय पूर्ण रूप से नहीं हो पाता। अब हम बात करते हैं ऊर्जा स्रोतों की। तो दोस्तों, अनवीकरणीय ऊर्जा में इसके भंडार सीमित हैं व भविष्य में समाप्त हो सकते हैं, किंतु नवीकरणीय ऊर्जा के जो भंडार हैं दोस्तों वो असीमित हैं व भविष्य में समाप्त नहीं हो सकते। अब हम बात करें पर्यावरण के प्रभाव पर, तो अनवीकरणीय ऊर्जा पर्यावरण को क्षति पहुंचाते हैं एवं जो नवीकरणीय ऊर्जा होती है वो पर्यावरण को क्षति नहीं पहुंचाती। अब हम दोनों ऊर्जा के उदाहरण देख लेते हैं। तो दोस्तों, अनवीकरणीय ऊर्जा में विद्युत ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा आदि को शामिल किया जाता है एवं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों में सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोमास, बायोगैस आदि को शामिल किया जाता है।
अब हम चर्चा करेंगे अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे ताप विद्युत ऊर्जा की। तो दोस्तों, इसमें कोयले की सहायता से ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सिंगरौली में स्थापित किया गया है। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में प्रमुख ताप विद्युत केंद्रों की एवं कहाँ पर वो स्थित है उस स्थान की। तो शुरुआत करते हैं चांदनी ताप विद्युत केंद्र से। यह मध्य प्रदेश का सबसे छोटा एवं सबसे पहला ताप विद्युत केंद्र है जो कि बुरहानपुर में स्थित है। विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा ताप विद्युत केंद्र है जो कि बैडन सिंगरौली में स्थित है। संत सिंगाजी ताप विद्युत केंद्र खंडवा में स्थित है। सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र सारणी बैतूल में स्थित है। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र अनूपपुर, जबलपुर ताप विद्युत केंद्र जबलपुर में है। झाबुआ ताप विद्युत केंद्र सिवनी में है। बुंदेलखंड ताप विद्युत केंद्र छतरपुर बरेठी में स्थित है। मालवा ताप विद्युत केंद्र खंडवा में स्थित है। संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र वीरसिंहपुर उमरिया जिले में स्थित है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के परमाणु ऊर्जा केंद्र की। तो दोस्तों, परमाणु ऊर्जा में यूरेनियम की सहायता से ऊर्जा प्राप्त की जाती है। चुटका परमाणु ऊर्जा केंद्र मंडला में प्रस्तावित है एवं भीमपुर परमाणु ऊर्जा केंद्र शिवपुरी में प्रस्तावित है। अब हम चर्चा करते हैं समाचार के पन्नों से। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश सरकार सोलर पंप को बढ़ावा देने के लिए विनोबा भावे पुरस्कार प्रदान करेगी। अब हम बात करेंगे नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की। तो दोस्तों, इसमें हम सबसे पहले देखेंगे सौर ऊर्जा। बेलस्पन सौर परियोजना मध्य प्रदेश के नीमच के भगवानपुरा में एक सौ इक्यावन मेगावाट से 26 फरवरी 2014 को स्थापित की गई थी। दोस्तों, पहला सौर आधारित टेलीकॉम एक्सचेंज शिवपुरी के अयोलपाटा में स्थित है। पहला सौर ऊर्जा आधारित गांव इंदौर में कस्तूरबा गांव स्थित है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा प्लांट ओमकारेश्वर परियोजना खंडवा में प्रस्तावित है। बीना रेलवे स्टेशन पर 2020 में 1.7 मेगावाट का सोलर प्लांट स्थापित किया गया है। पूर्णतः सौर रसोई वाला देश का पहला गांव बांचा बैतूल में स्थित है। दोस्तों, सबसे बड़ा गर्म पानी करने का सौर संयंत्र सांची डेयरी भोपाल में स्थापित किया गया है।
प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा प्लांट 750 मेगावाट रीवा अल्ट्रा सौर ऊर्जा प्लांट गुड़ में स्थित है। रीवा अल्ट्रा सौर ऊर्जा प्लांट का उद्घाटन 10 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। रीवा सौर प्लांट या सोलर प्लांट 4500 करोड़ की लागत से 1590 एकड़ में फैला हुआ है। दोस्तों, सोलर मैन ऑफ इंडिया और सोलर गांधी के रूप में पहचाने जाने वाले प्रोफेसर चेतन सोलंकी या चेतन सिंह सोलंकी अब मध्य प्रदेश में सोलर एनर्जी के ब्रांड एम्बेसडर होंगे। दोस्तों, यहाँ पर चाय पर चर्चा दी हुई है, लिखा हुआ है क्या तुम्हें पता है। अब इसका आंसर है 75 करोड़ की लागत से सांची को मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी बनाया जाएगा। दोस्तों, उड़ीसा का कोणार्क भारत का पहला सोलर शहर है और सांची भारत का दूसरा सोलर शहर होगा। प्रदेश में प्रस्तावित सोलर प्लांट जिनकी घोषणा 2021 में हुई है, अब हम उनकी बात करते हैं। दोस्तों, Agar solar plant 550 megawatt, Shajapur solar plant 450 megawatt, Neemuch solar plant 550 megawatt. दोस्तों, इन तीन सोलर प्लांट का प्रस्ताव 2021 में रखा गया है। अब हम बात करते हैं पवन ऊर्जा की। दोस्तों, मध्य प्रदेश में कुल पवन चक्कियां लगभग 150 हैं। सर्वाधिक पवन चक्की वाला जिला देवास में है। इसमें वायु की सहायता से ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। पवन ऊर्जा उत्पादन के लिए 2.5 मीटर प्रति सेकंड से लेकर 25 मीटर प्रति सेकंड की वायु की गति आदर्श होती है। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ पंचानवे में देवास जिले के जामगोदरानी में स्थापित की गई। जामगोदरानी में 15 मेगावाट की कुल चौंसठ पवन चक्कियां स्थापित की गई थी। अब हम चर्चा करते हैं प्रमुख पवन ऊर्जा क्षेत्र की। तो दोस्तों, जामगोदरानी देवास में स्थित है, नागदा उज्जैन में है, मामटखेड़ा रतलाम में है, कुकड़ू बैतूल में स्थित है। अब हम चर्चा करते हैं बायोमास ऊर्जा की। दोस्तों, बायोमास ऊर्जा को अपशिष्ट पदार्थ जैसे कचरा, धान भूसी, गन्ना भूसी, सरसों डंठल से प्राप्त किया जाता है। भारत का पहला बायोमास गांव कसई गांव बैतूल में स्थित है। अब हम चर्चा करते हैं बायोमास ऊर्जा की मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों, जादूखेड़ा धार में धान परेली या भूसी आधारित संयंत्र स्थापित है। ग्वालियर, खंडवा का कटवा गांव में गन्ना खोई आधारित संयंत्र स्थापित है एवं मुरैना में सरसों के डंठल पर आधारित संयंत्र स्थापित किया गया है। अब हम चर्चा करते हैं बायोगैस की। दोस्तों, बायोगैस पशु के अपशिष्ट से बनती है।
भदभदा पशुपालन केंद्र भोपाल में स्थित है। बैरसिया पशुपालन केंद्र भोपाल में स्थित है। अब हम चर्चा करते हैं बायोडीजल की। तो दोस्तों, जेट्रोफा की सहायता से 10 किलोवाट का संयंत्र बांसगढ़ी मंडला में स्थापित किया गया है। इसी क्रम में अब हम बात करेंगे समाचार के पन्नों से, जो कि फरवरी 2022 से संबंधित है, बायो मीथेनाइजेशन प्लांट की। दोस्तों, इंदौर के देवगुराड़िया में एशिया का सबसे बड़ा बायोमिथेनाइजेशन प्लांट शुरू किया गया है। यह प्लांट प्रतिदिन 18,000 बायो सीएनजी का उत्पादन करेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारे द्वारा बनाए जाने वाले वीडियोस आपके एग्जाम की तैयारी में किसी भी प्रकार की सहायता करते हैं तो कृपया अधिक से अधिक संख्या में हमारे वीडियोस को आप लाइक करें, ऐसे व्यक्तियों तक या ऐसे विद्यार्थियों तक शेयर करें जिनको हमारे वीडियोस से लाभ हो सकता है। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले समय में हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो जाएं। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम एवं इंस्टाग्राम की लिंक हमने आपको दे रखी है, आप इन प्लेटफॉर्म से जुड़कर इनका लाभ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, लगातार पढ़ते रहें। याद रखिए, जितने भी वीडियोस हमने अभी तक बनाए हैं और जितने भी फैक्ट्स हमने आपके लिए उसमें बताए हैं, आपके एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आपको वो सारे फैक्ट्स ध्यान रखना होंगे, जिससे आप एग्ज़ाम में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। तो दोस्तों, रुकना नहीं है, लगातार आगे बढ़ते रहना है जब तक कि आपको आपके एग्ज़ाम में सफलता हासिल नहीं हो जाती। धन्यवाद।